India के north-east में एक कहावत है कि जब बांस पे फूल खिलते हैं तो तबाही आती है। 1959 में Mizoram में ऐसा ही हुआ। Mizoram तब असम का हिस्सा हुआ करता था और कटाई के लिए डेढ़ लाख रुपए की मांग की गई, पर किसी के कानों पे जू नहीं रहेंगी। फूलों की सुगंध से चूहे खींचे चले आए और जंगलों के साथ साथ अनाज की खड़ी फसल भी बर्बाद हो गई। भूखमरी में लाखों लोग मर गए और मीजो जिसे मौतम फेमाइन बोलते हैं। कोई भी सरकारी मदद नहीं आई, आई तो केवल एक स्कीम, एक चूहा पकड़ने के चालीस पैसे। गुस्सा फैल रहा था और इसी बीच 1960 में असमीज को स्टेट की ओनली ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया गया, जिससे मीजो भाषी स्टेट गवर्नमेंट जॉब से भी बाहर हो गए। फेमाइन चैरिटी वर्क में लगे मीजो नेशनल फ्रंट ने पहले पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशंस किए, पर जब कुछ भी नहीं किया गया तो एमएनएफ के फाउंडर लाल डेंगा ने मीजो नेशनल आर्मी बनाई और फ्रीडम मूवमेंट चालू कर दिया। बहुत बर्बादी के बाद फाइनली एमएनएफ और इंडियन गवर्नमेंट के बीच में 1986 में शांति समझौता हुआ। एमएनएफ ने हथियार डाल दिए और Mizoram एक अलग राज्य बना। 1987 में फाइनली इलेक्शंस हुए और एमएनएफ की जीत के साथ लाल डेंगा सीएम बन गए। आज यहाँ 95% लिटरेसी है और Mizoram का 15% जीडीपी ग्रोथ रेट India में हाईएस्ट है। Yet unfortunately we never hear about it in the mainstream media.